हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कब्ज़ क्या होता है, कब्ज़ के क्या कारण होते हैं और कब्ज़ की वजह से हमें किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आज उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको बताऊंगा कि कब्ज़ से बचने के क्या घरेलू उपाय होते हैं। दोस्तों, अनियमित दिनचर्या और खान पान की वजह से आज के समय में constipation और पेट में गैस बनने की समस्याएं आम हो गई हैं। कब्ज़ की वजह से बहुत से लोगों को तो पेट फूलने की शिकायतें भी होती रहती हैं। आजकल लोग कहीं भी और कुछ भी खा लेते हैं और खाना खाने के बाद लंबे समय तक बैठे रहते हैं या फिर डिनर करने के बाद सीधा बेड पर चले जाते हैं। ये एक बहुत ही नॉर्मल सी आदत हो गई है जिसकी वजह से हमें constipation जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पहले के टाइम पे क्या था कि पहले के टाइम पे जो पेट फूलने की या फिर गैस बनने की जो बीमारियां होती थी, जो परेशानी होती थी, वो बुज़ुर्गों में होती थी। लेकिन आज के समय में ये एक बेहद ही आम सी प्रॉब्लम हो गई है और हर एक एज के व्यक्ति को देखने के लिए मिल रही है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पेट में गैस बनती है, आपका पेट फूलता है, आपको constipation रहता है, तो उस बीमारी से आपको बिल्कुल छुटकारा मिलने वाला है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन का बटन अवश्य दबाएं जिससे आपको इस तरीके की जानकारियाँ समय समय पर मिलती रहे। दोस्तों, अगर आप constipation की समस्या से बचना चाहते हैं तो ये कुछ घरेलू उपाय कर लीजिए। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो constipation की समस्या है, आपके जो पेट फूलने की समस्या है, गैस की समस्या है, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको करना क्या है, आपको रोज़ाना सुबह में एक गिलास गर्म पानी करना है, उसमें आधा नींबू का रस डालना है और आधा चम्मच काला नमक डालना है और उसको पी लेना है। इसके अलावा 20 ग्राम त्रिफला आप एक लीटर पानी में भिगो कर रख दें, सुबह में उसको उठकर छान लें और छान कर उसको पी लें। अगर आप नियमित रूप से ये करेंगे तो आपकी जो constipation की समस्या है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी और अगर आपका पेट फूलता है, गैस बनती है तो वो भी दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ आप हरड़ा का बारीक चूर्ण बनाकर पीस लें और रोज़ाना रात को एक गिलास गुनगुने पानी में इसको पी लें। अगर आप इसको भी नियमित रूप से लेंगे तो आपकी constipation की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा कब्ज़ की दवाओं में शहद बहुत ही चमत्कारिक औषधि है। अगर आप रोज़ाना रात को एक गिलास पानी में एक चम्मच शहद डालकर पियेंगे तो आपकी constipation की, आपके पेट में गैस बनने की या फिर पेट फूलने की जो समस्या है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, इसबगोल जो है वो एक चमत्कारिक दवा है constipation के मरीजों के लिए। आप इसको दूध में या फिर पानी में घोल कर भी पी सकते हैं। इसको कुछ देर भिगो कर रख दें, फुलो कर रख दें और जब ये अच्छे से फूल जाए तो इसको पी लें। दोस्तों, पाँच से छः अंजीर को आप रात को एक गिलास पानी में भिगो दें और सुबह में उठकर इसको चबा चबा कर खा लें। ये इतनी फ़ायदेमंद है कि अगर आप इसको कंटिन्यूसली कुछ दिन कर लें तो आपकी जो कब्ज़ की समस्या है, आपकी जो पेट में गैस बनने की समस्या है, आपकी जो पेट फूलने की समस्या है, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आप किशमिश और मुनक्का का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना रात में तीन से चार किशमिश चबा चबा कर खा लें या फिर तीन से चार मुनक्का चबा चबा कर खा लें। इसके साथ साथ पालक का जूस, अगर आप पालक का जूस लेंगे तो आपकी जो ये समस्या है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी।
इसके अलावा आपको कब्ज़ से बचने के लिए नियमित योग और व्यायाम करना है। योग में आपको सूर्य नमस्कार, पवन मुक्तासन और भुजंगासन अवश्य करना है। अगर आप ये योग करेंगे तो आपकी जो constipation की समस्या है वो दूर हो जाएगी। इसके अलावा आपको डेली सुबह शाम व्यायाम करना है और जो फास्ट फूड हैं, जंक फूड है, मैदा की बनी चीज़ें हैं, ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाले वाली चीज़ें हैं, अल्कोहल, स्मोकिंग, शराब, मीट, इन चीज़ों का आपको परहेज़ करना है। अगर आप कुछ दिन इन चीज़ों का परहेज़ कर लेंगे और जो मैंने आपको ऊपर घरेलू उपचार बताए हैं उनमें से आप कोई सा भी इस्तेमाल कर लेंगे तो आपकी जो constipation की समस्या है, आपकी जो कब्ज़ की समस्या है, पेट में गैस बनने की समस्या है, पेट फूलने की समस्या है, वो बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको इस तरीके की कोई भी दिक्कत परेशानी है तो एक बार इस चीज़ को आजमा कर ज़रूर देखें। अगर आपको इसके बावजूद भी आराम नहीं मिलता तो आप हमारे क्लिनिक पर आकर हमें दिखा सकते हैं। हमारे क्लिनिक का पता है मलिक वेलनेस सेंटर, नगर पंचायत कार्यालय के सामने, अमीनगर सराय, बागपत। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।